हमारे साथ जूरे रहने के लिए ग्यान ट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए क्या आप भी Facebook पे fingerprint lock लगाना चाहते हैं क्या आप जाना चाहते हैं कि Facebook पे हम fingerprint lock कैसे set कर सकते हैं तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए Hello, नमस्ते, मैं और नाम है Sanoj तो चले इसे देखने के लिए चलते हैं हम अपने phone पे So यहाँ पर अब हम अपने phone पे हैं और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम Facebook पे fingerprint lock कैसे लगा सकते हैं fingerprint lock कैसे set कर सकते हैं बहुत ही आसान, बहुत ही simple तरीका है इसके लिए मैं अलग से कोई application भी install नहीं करने वाला हूँ यह feature आपके phone में ही है जिससे आप कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले तो आप अपने phone पे आ जाईए और जिस तरह से मैं steps करके दिखाने वाला हूँ आपको उसी तरह से आपको भी करना है चलिए इसके लिए सबसे पहले तो मैं आपको Facebook open करके दिखाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Facebook है इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है settings पे जाना है phone के settings पे जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आना है यहाँ पे आपको मिलेगा privacy privacy पे click कीजिए उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पे आपको दिखाई देगा app log इस पे आपको क्लिक करना है, अब जैसी आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ब्लैक स्क्रीन आ गया होगा, लेकिन आपको मैं बता दूँ, यहाँ पे आप से पासवर्ड पूछा जाता है, अगर आपने यह एप लोग पहले यूज किया हुआ है, तो आपको पासवर्ड ड पे क्लिक करना है और इधर यूज पे क्लिक करना है उसके बाद यहां पे आपको फेस्बुक पे फिंगर्पिंट लॉक लगाना है तो इसके लिए आपको यहां पे फेस्बुक को ढूंड लेना है यह रहा फेस्बुक इस पे मैं क्लिक कर देता हूं उसके बाद एप लॉक प क्लिक करना है और यहां पे आपको देख लेना है कि यूज फिंगर पींट 4 एप लॉक यहां पर टिक है या नहीं तो यहां पर टिक है अब यहां से हम बाहर आ जाते हैं और अब हमारा जो फिंगर पिंट लॉक है वो फियस्विक में successfully apply हो गया है लग गया है चले मैं आपको खोल के दिखाता हूँ तो यह रहा facebook इसे open करते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं fingerprint lock जो है वो मुझसे पूछा गया है आपको black screen दिखा होगा लेकिन fingerprint lock जो है मुझसे पूछा जा रहा है तब ही जाके हमारा facebook जो है वो open होता है तो इसी तरीके से आप भी अपने facebook पे fingerprint lock को set कर सकते हैं लगा सकते हैं